हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज मैं आपको कुर्ती के Armhole, Neck और Sleeves Cutting के कुछ खास टिप्स बताऊंगी जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है और आपके बहुत ही काम भी आएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज की इस कुर्ती की कटिंग को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने कुर्ती के लिए ये फैब्रिक लिया है जिसे मैंने फोर साइड में ऐसे फोल्ड करके रख लिया है। इससे हमारी फ्रंट और बैक एक साथ ही कट जाएगी। तो सबसे पहले ना हमें ऊपर एक सीधा मार्क कर लेना है, इससे हमारा ये फैब्रिक भी सीधा हो जाता है और इसी पे हमारे तीरे का भी मार्क आता है। अब हमने यहाँ से नीचे लगभग साढ़े सात इंच पे ना Armhole और चेस्ट के लिए मार्क करना होता है। तो चेस्ट के साइज़ की मार्किंग भी इसी मार्किंग के ऊपर होती है और Armhole की भी। तो साढ़े सात इंच को हम इस तरीके से सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। अगर आपने अपनी कुर्ती में बैंड Neck या शॉर्ट Neck कोई भी रेडी करना है तो उसके लिए आपको ये वाली मार्किंग ना आठ इंच पे करनी है। और अगर आपको ये वाली कुर्ती स्लीवलेस रखनी है तो उसके लिए आपको ये वाली मार्किंग सात इंच पे करनी है। तो ये तो हो गया चेस्ट और Armhole के लिए मार्क। ये मैंने आपको दो तरीके से बता दिया कि आपने किस तरीके से करना है। अब हमें ना ऊपर की तरफ तीरा मार्क करना है। तो इस कुर्ती में हमें डीप Neck रेडी करना है तो उसके लिए मैंने आपको तीरा बताया हुआ है। इसका जो स्टैंडर्ड साइज़ तीरा आता है वो साढ़े छः इंच आता है, यानी कि टोटल तीरा हमारा तेरह इंच का आता है। तो साढ़े छः इंच को हमने ऐसे मार्क कर लेना है। अगर हमने ऊपर साढ़े छः इंच मार्क किया है तो नीचे की तरफ हमें छः इंच मार्क करना है। ये मार्किंग हमारी फ्रंट के Armhole के लिए होगी, ये ऊपर से आधा इंच कम होती है। अब हमने इसी वाली मार्किंग को ऊपर वाली मार्किंग से ऐसे मिला देना है। तो ऐसे हमने फ्रंट के Armhole के लिए मार्क कर लिया है। अब हमें बैक के Armhole के लिए मार्क करना है। तो इसमें ना हमने डेढ़ इंच प्लस कर देना है इस तरीके से। तो फ्रंट के Armhole से हमने डेढ़ इंच प्लस कर देना है बैक के Armhole के लिए। अब हमने इसी वाली मार्किंग को ऊपर वाली मार्किंग से ऐसे मिला लेना है। तो Armhole की जो गोलाई होती है ना वो इस तरीके से दी जाती है। ये होगी बैक के Armhole के लिए ऐसे, और ऐसे ही हमने फ्रंट के Armhole के लिए यहाँ से इस तरीके से इसे गोलाई दे देनी है। अगर आप इस तरीके से Armhole की मार्किंग करेंगे ना तो आपको कभी भी कुर्ती की फिटिंग में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, कोई खिंच नहीं मारेगी कुर्ती आपकी। अब हमने ना यहाँ से तीरा एक पैर डाउन कर लेना है, जैसे मैं आपको नॉर्मल कटिंग में बताती रहती हूँ। आगे से ये सीधा ही आता है, यहाँ से एक पैर डाउन हो जाता है। तीरा इसे यहाँ से डाउन करने से शोल्डर की फिटिंग अच्छी आती है और Neck की भी। तो अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो ऐसे हमारी कुर्ती के Armhole की कटिंग हो गई है। अब हमने इसके Neck की कटिंग करनी है, तो उसके लिए हम फ्रंट और बैक को ना अलग अलग कर लेते हैं, क्योंकि फ्रंट का Neck थोड़ा कम डीप है और बैक का Neck थोड़ा ज़्यादा डीप है। तो इससे हमारे फ्रंट के Armhole की भी कटिंग हो जाएगी। तो ऐसे मैंने कुर्ती की फ्रंट और बैक को अलग अलग कर लिया है। ये इसका फ्रंट वाला पार्ट है, ये देखिए। अब हमने ना यहाँ से अपनी मार्किंग के साथ साथ इसके Armhole की कटिंग कर लेनी है।
तो ऐसे हमारा ये फ्रंट का Armhole भी कट गया है। अब हम इसमें नेक कट कर लेते हैं। तो अब हम यहाँ पे अपने नेक की मार्किंग कर लेते हैं। ब्रॉड सेम ही आएगा फ्रंट और बैक का नेक, डीप थोड़ा अलग अलग होगा। तो इस तरीके से इसकी जो ब्रॉडनेस है वो मैं तीन इंच मार्क कर रही हूँ। टोटल हमारा नेक छः इंच ब्रॉड आ जाएगा। तो तीन इंच को ना हम ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। अब हमने इसकी गहराई को मार्क करना है, तो इसकी गहराई ना ऐसे मैं तिरछे में लूँगी, लगभग साढ़े छः इंच। तो साढ़े छः इंच को ना हमने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है। अब हम इस वाली मार्किंग को भी सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो ऐसे नेक की डायमेंशन को हमने ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसमें राउंड वी नेक ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए पहले हम हल्का हल्का मार्क करके देखेंगे। जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आ जाए ना, उसे आप इस तरीके से डार्क कर लीजिए। तो ऐसे हमारे इस नेक की मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो ऐसे हमने इसमें राउंड वी नेक कट कर लिया है। अब हमें इसके बैक नेक की कटिंग करनी है, तो उसके लिए ना इसे साइड में कर देते हैं और बैक वाले पार्ट को ना यहाँ पे सेट करके रख लेते हैं। तो ये बैक वाला पार्ट आ गया हमारा। अब हम इस पर भी अपने नेक की मार्किंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे। जैसे कि मैंने बताया आपको कि ब्रॉडनेस सेम ही आती है, तो यहाँ पे भी हमने तीन इंच ही मार्क करनी है इसकी चौड़ाई को। तो चौड़ाई ऐसे हमने सीधी सीधी मार्क कर ली। अब हमें इसकी गहराई मार्क करनी है। तो बैक नेक हमारा थोड़ा ज़्यादा डीप है, वो साढ़े छः इंच हमने रखा है ना फ्रंट, तो ये जो बैक है ना वो साढ़े आठ इंच आएगा। तो साढ़े आठ को ना हमने ऐसे यहाँ पे भी सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हमें बैक के लिए ना राउंड नेक ड्रॉ करना है। उसके लिए हम हल्का हल्का पहले मार्क करके देखेंगे। जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आ जाए उसे आप इस तरीके से डार्क कर लीजिए। तो अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो जो नेक ऐसे पहले कुर्ती पे कटते हैं ना, वो नेक और एक पट्टी के साथ रेडी होते हैं। तो ऐसे हमारे फ्रंट और बैक के दोनों नेक कट चुके हैं और दोनों के Armhole भी कट चुके हैं। तो अब हम इसकी स्लीव्स कट कर लेते हैं। तो बाकी बचे हुए फैब्रिक से हम इसकी स्लीव्स कट करेंगे। तो इसकी हाफ स्लीव्स कट करनी है हमने, उसके लिए भी मैंने फैब्रिक को ऐसे फोर साइड में फोल्ड करके रख लिया है। इससे हमारी दोनों स्लीव्स एक साथ ही कट जाएंगी। तो सबसे पहले हम स्लीव की लेंथ को मार्क करेंगे। तो स्लीव की लेंथ हमने ऊपर से इस तरीके से मार्क करनी है। मैंने यहाँ पे आठ इंच स्लीव की लेंथ रेडी करनी है, तो आठ इंच को ना मैं यहाँ पे ऐसे मार्क कर लूँगी। तो नीचे हमारे पास ये डेढ़ इंच का फोल्डिंग का मार्जिन हो गया, इसीलिए हम इसे मार्क नहीं करेंगे। अब हमने ना ऊपर से नीचे की तरफ ना Armhole के लिए मार्क करना होता है। तो स्टैंडर्ड साइज़ की कुर्ती के लिए ये वाला मार्क ऊपर से तीन इंच पे आता है। अगर साइज़ कम है कुर्ती का तो यही वाला मार्क हमारा ढाई इंच पे आएगा। तो हम तीन इंच को ना ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेंगे।
तो अब हमें यहाँ पे ना स्लीव्स के Armhole की मार्किंग करनी है तो उसके लिए एक फार्मूला होता है, चेस्ट के रेडी साइज़ को ना हमने फाइव से डिवाइड करना होता है, जो भी हमारे पास आंसर आएगा उसे हमने यहाँ पे मार्क कर लेना है। रेडी साइज़ यानी कि जो हमने लूजिंग डाल के रेडी करना होता है कुर्ती पे साइज़। मान लीजिए अगर हमारे पास चेस्ट का रेडी साइज़ यहाँ पे चालीस इंच है कुर्ती पे, तो चालीस को ना हमने फाइव से डिवाइड करना है, हमारे पास आंसर आएगा आठ इंच। तो आठ इंच को ना हमने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है इस तरीके से। अगर आप इस फॉर्मूले से स्लीव के Armhole की मार्किंग करेंगे तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी स्लीव चढ़ाने में और आपकी फिटिंग भी बिल्कुल परफेक्ट आएगी। अब हमने ना यहाँ से राउंड मार्क करना है यहाँ तक, इस तरीके से हम ये मार्क करेंगे। तो ऐसे हमने Armhole की मार्किंग कर ली है। अब हमने ना नीचे से स्लीव की मोहरी को मार्क करना है। तो यहाँ पे हमारे पास स्लीव की मोहरी का रेडी साइज़ है छः इंच, तो छः इंच को ना हमने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है। तो अब हम इस वाली मार्किंग को इस वाली मार्किंग से ऐसे मिला लेंगे और यहाँ से हमने एक्स्ट्रा मार्जिन को भी ऐसे ही मार्क कर लेना है, लगभग डेढ़ डेढ़ इंच। तो अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने स्लीव की कटिंग कर ली है। अब हमें ना यहाँ से स्लीव के फ्रंट के Armhole की भी कटिंग कर लेनी है। तो स्लीव पे फ्रंट का Armhole ना यहाँ से आधा इंच डाउन कटता है, तो वो मैं अभी आपको पहले मार्क करके दिखाती हूँ। इस तरीके से राउंड मार्क करना हमने आधा इंच डाउन। जैसे कुर्ती पे फ्रंट का Armhole अलग से कटता है ना, वैसे ही स्लीव पे भी अलग से कटता है। तो इसके फ्रंट के Armhole की मार्किंग कुछ इस तरीके से आएगी। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट करेंगे, लेकिन उसके लिए ना हम सिर्फ फ्रंट के दो पार्ट्स ही लेंगे। दोनों स्लीव के फ्रंट पार्ट को उठाएंगे और इस तरीके से इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे हमारी स्लीव की भी पूरी कटिंग हो चुकी है। तो ये हमारे कुर्ती के Armhole, Neck और स्लीव्स की कटिंग हो गई है। I hope आपको मेरे टिप्स समझ में आ गए होंगे और आपके बहुत ही काम भी आएंगे। तो मेरी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आपको मेरे ये कटिंग के टिप्स अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.